हेलो दोस्तों नमस्कार, K.P Teacher ACADEMY में आपका हार्दिक स्वागत है। आशा करता हूँ स्वस्थ होंगे, अच्छे होंगे। दोस्तों हम सीडीपी बाल विकास शिक्षा शास्त्र का थर्टी क्वेश्चन का सेशन लगाएंगे जो कि सीटेट परीक्षा की दृष्टि से बहुत ही महत्वपूर्ण होगा। वीडियो को लाइक करें, जैसे शेयर करें, चैनल को सब्सक्राइब करें, बेल आइकन को प्रेस कर लें, जिससे कि नोटिफिकेशन माध्यम से आपको वीडियो मिलती रहेंगी। तो आज का हम क्वेश्चन स्टार्ट करेंगे। क्वेश्चन थोड़ा धुंधला है मगर फिर भी स्पष्ट दिखाई दे रहा है। क्वेश्चन देखते हैं, जिन प्याजे का बाल विकास वर्गीकरण किस सिद्धांत पर आधारित है? ए है मनोलैंगिक विकास सिद्धांत, बी है नैतिक विकास सिद्धांत, सी है मनोसामाजिक विकास सिद्धांत, डी है संज्ञानात्मक विकास सिद्धांत। तो क्वेश्चन काफी अच्छा पूछा गया। क्वेश्चन पूछा जा रहा है कि जिन प्याजे का बाल विकास वर्गीकरण किस सिद्धांत पर आधारित है? तो जिन प्याजे ने जो बाल विकास का सिद्धांत दिया है वो है संज्ञानात्मक विकास का सिद्धांत है। तो आंसर करेक्ट हो जाएगा यहाँ पे हमारा डी। अगला क्वेश्चन देखेंगे, बाल्यावस्था में विकास को छिद्दम परिपक्वता का समय किसने कहा है? ए है रॉस ने, बी है जेम्स ड्रवर ने, सी है जिन प्याजे ने, डी है एच आर भाटिया ने। तो क्वेश्चन काफी अच्छा पूछा गया। क्वेश्चन पूछा गया कि बाल्यावस्था में विकास को छिद्दम परिपक्वता का समय किसने या किस मनोवैज्ञानिक ने कहा है, यह क्वेश्चन में पूछा रहा है। तो जैसे कि हम बात करते हैं यह कि रॉस जी ने कहा है, तो आंसर करेक्ट हो जाएगा यहाँ पे हमारा ए। अगला क्वेश्चन देखेंगे, बाल विकास निर्भर करता है ए वंशानुक्रम पर, बी ए वातावरण पर, सी ए ए तथा बी दोनों पर, डी ए बालक के परिवार पर। तो क्वेश्चन पूछा गया है कि बाल विकास निर्भर करता है किस पर, यह क्वेश्चन में पूछा जा रहा है। तो जैसे हम बात करते हैं बाल विकास वंशानुक्रम और वातावरण दोनों पर निर्भर करता है, तो आंसर करेक्ट हो जाएगा इसका अकॉर्डिंग हमारा सी। अगला क्वेश्चन देखते हैं, वीडियो को लाइक करें, जैसे शेयर करें, चैनल को सब्सक्राइब करें, बेल आइकन को प्रेस कर लें, जिससे कि नोटिफिकेशन के माध्यम से आपको वीडियो मिलती रहेंगी। तो क्वेश्चन देखेंगे, अधिगम की सफलता का प्रमुख आधार है ए है प्रशंसा, बी है पुरस्कार, सी है नेतृत्व, डी है लक्ष्य प्राप्ति की उत्कृष्ट। तो क्वेश्चन काफी अच्छा पूछा गया। क्वेश्चन पूछा जा रहा है कि अधिगम की सफलता का प्रमुख आधार क्या होगा, यह क्वेश्चन में पूछा जा रहा है। तो जैसे कि बात करते हैं अधिगम की सफलता का प्रमुख आधार होगा जिसकी लक्ष्य प्राप्ति करने की उत्कृष्ट इच्छा। तो आंसर करेक्ट होगा यहाँ पे हमारा डी। अगला क्वेश्चन देखेंगे, सीखने या सीखना विकास की प्रक्रिया है, ये शब्द है ए गेट्स एवं अन्यों के, बी ए सस्पेंशन के, डी ए वुडवर्थ के, माफ कीजिए सी ए वुडवर्थ के, डी ए मार्शल के। तो क्वेश्चन में पूछा जा रहा है कि सीखना है विकास की प्रक्रिया है, ये शब्द किसने दिए या किसने कहे, ये क्वेश्चन में पूछा जा रहा है। तो जैसे कि बात करते हैं ये ये वर्ड जो बोले हैं या ये शब्द कहे गए हैं वो वुडवर्थ जी ने कहे गए हैं कि सीखना विकास की प्रक्रिया है। तो आंसर करेक्ट हो जाएगा इसका अकॉर्डिंग हमारा सी। अगला क्वेश्चन देखते हैं, अगला क्वेश्चन देखेंगे, अधिगम सिद्धांतों एवं उनके प्रवर्तक का कौन सा युग्म असंगत है? ए है सूचना प्रसाधन सिद्धांत कॉर्ल रॉजर्स, बी है उद्दीपन अनुक्रिया सिद्धांत कॉलर, सी है संबंध प्रतिक्रिया सिद्धांत पेवलव, डी है क्रियाप्रसूत सिद्धांत स्किनर। तो क्वेश्चन काफी अच्छा पूछा गया है। क्वेश्चन पूछा जा रहा है कि अधिगम सिद्धांत एवं उनके प्रतिपादक हैं या जिन्होंने सिद्धांत दिया है वह कौन सा सिद्धांत सही नहीं है, असंगत है, यह क्वेश्चन में पूछा जा रहा है। तो जैसे कि हम बात करते हैं यहाँ पे कि जो कि उद्दीपन अनुक्रिया सिद्धांत है वो कॉलर के माध्यम से नहीं दिया गया है, इन्होंने नैतिकता का सिद्धांत दिया है। तो आंसर करेक्ट होगा इसको हमारा बी। अगला क्वेश्चन देखेंगे, ऐसा चिंतन जिसका संबंध वास्तविकता से होता है कहलाता है यथार्थवादी चिंतन, बी है स्वालीन चिंतन, सी है सृजनात्मक चिंतन, डी है अवसारी चिंतन। तो क्वेश्चन काफी अच्छा है, ऐसा चिंतन जिसका संबंधित या संबंध वास्तविकता से होता है या कहलाता है उसे क्या कहते हैं, यह क्वेश्चन में पूछा रहा है, या वो क्या कहलाता है, इसके अकॉर्डिंग हम क्वेश्चन को समझ सकते हैं। तो जैसे बात करते हैं वह यथार्थवादी चिंतन कहलाएगा। तो आंसर करेक्ट हो जाएगा यहाँ पे हमारा ए। अगला क्वेश्चन देखेंगे, विद्यार्थियों को किस प्रकार अभिप्रेरित करना चाहिए? ए है पिटाई का डर दिखाकर, बी है परीक्षा में फेल कराने की धमकी देकर, सी है घर पर शिकायत का भय दिखाकर, डी है छात्रों को समय समय पर उनकी सफलता व प्रगति के बारे में बताकर। तो क्वेश्चन काफी अच्छा पूछा गया है। क्वेश्चन पूछा जा रहा है कि विद्यार्थियों को किस प्रकार अभिप्रेरित करना चाहिए या करना होगा। तो आंसर हमारा बहुत ही अच्छा होगा इसमें, जैसे कि छात्रों को समय समय पर उनकी सफलता व प्रगति के बारे में उन्हें बताकर, इससे क्या है बच्चे अभिप्रेरित होंगे और अच्छी तरह से पढ़ेंगे और अच्छी तरह से कार्य करेंगे। तो आंसर करेक्ट होगा इसका अकॉर्डिंग हमारा डी। अगला क्वेश्चन देखेंगे, वीडियो को लाइक करते हैं, साथ ही साथ में चैनल को सब्सक्राइब करें, बेल आइकन को प्रेस कर लें, जिससे कि नोटिफिकेशन के माध्यम से आपको वीडियो मिलती रहेंगी। क्वेश्चन देखेंगे, निम्नलिखित में से कृत्रिम अभिप्रेरक है। क्वेश्चन में कृत्रिम अभिप्रेरक पूछा गया है। ए है पुरस्कार, बी है प्रशंसा, सी है दंड, डी है ये सभी। तो जैसे कि बात करते हैं कृत्रिम अभिप्रेरक पूछा गया है कौन सा है, तो यहाँ पे हमारा कृत्रिम अभिप्रेरक होगा पुरस्कार देना कृत्रिम है, क्योंकि हम बच्चे को पहले पुरस्कार देंगे, बच्चा हमारा फिर टारगेट प्राप्त करेगा, या उसके बच्चा चाहेगा कि मैं बच्चे से बोलेंगे कि आप टेन में टेन प्राप्त करें आपको एक न्यू पेन दिया जाएगा, तो बच्चा कृत्रिम अभिप्रेरित है। प्रशंसा करना क्योंकि शाबाश अच्छा, इस वजह से क्या कृत्रिम अभिप्रेरित है क्योंकि हमें उसे बाहरी अभिप्रेरणा दे रहे हैं। दंड देना, अगर बच्चे से बोलेंगे अगर आप टेन में से टेन नहीं लेके आओगे, ट्वेंटी में से ट्वेंटी नहीं लेके आओगे तो आपको दंड दिया जाएगा, तो ये भी हमारा क्या है एक कृत्रिम अभिप्रेरक है। तो आंसर करेक्ट होगा इसका हमारा ये सभी, तो आंसर हो जाएगा यहाँ पर टी। अगला क्वेश्चन देखेंगे, व्यक्तिगत भिन्नताओं को प्रभावित करने वाले कारक हैं। ए है वंशानुक्रम, बी है वातावरण, सी है लिंगभेद, डी है ये सभी। तो क्वेश्चन पूछा गया कि व्यक्तिगत भिन्नता को प्रभावित करने वाला कारक है या कारक कौन सा है, यह क्वेश्चन में पूछा जा रहा है। काफी अच्छा क्वेश्चन पूछा गया है। तो जैसे कि हम बात करते हैं यहाँ पे व्यक्तिगत भिन्नता की, तो व्यक्तिगत भिन्नता में वंशानुक्रम, वातावरण और लिंग भेद ये सभी कारक होते हैं। तो आंसर करेक्ट होगा इसका अकॉर्डिंग हमारे यहाँ पे डी। अगला क्वेश्चन देखेंगे, अगला क्वेश्चन देखते हैं, निम्नलिखित को सुलेमित कीजिए। यहाँ पे सुलेमित करना है। ए नेतृत्व राजनीतिक एवं सामाजिक प्रवृत्ति कला, इसी के बगल में ही दिया है। फर्स्ट है व्यक्तित्व है बहिर्मुखी, पहली थी इसकी विशेषता। फिर इसकी दूसरी विशेषता बी है चिंतन स्वभाव वाला व्यक्तित्व है इसका। सेकंड है अंतर्मुखी। सी है जिस व्यक्ति के गुण न हो, अधिक तीव्र हो और न एकांगी, तो वो क्या हो, कौन सा होगा? सी दिया है, थर्ड दिया है इसमें वह मुखी। डी है आवश्यकता अनुसार अपने विचारों में परिवर्तन कर लेने वाला व्यक्तित्व है बहिर्मुखी। तो यहाँ पे सुलेमित किया गया है, उसकी विशेषता दी गई है और उसका व्यक्तित्व दिया गया है कि किस प्रकार से इसकी विशेषता होंगी और उसका व्यक्तित्व क्या, यह क्वेश्चन में सुलेमित करना है या उसे मिलान करना है इस प्रकार से। तो जैसे कि बात करते हैं, ऑप्शन देखेंगे, इसके ऑप्शन उनके दिए गए हैं कि ए बी सी डी दे दिया गया और उसका ए बी करके तो हमें मिलान करना है, ये हमारा ऑप्शन आ जाएगा। तो जैसे कि हम बात करते हैं यहाँ पे, जैसे कि नेतृत्व राजनीतिक एवं सामाजिक प्रवृत्ति वाला व्यक्ति होगा वो कैसा होगा, बहिर्मुखी होगा। तो इस हमारा जो मेल कर रहा है इससे ए का मेल होगा हमारा, इससे टिक करते आएंगे साथ साथ में। ए का मेल किससे कर रहा है, हमारी ए की विशेषता होगी व्यक्तित्व बहिर्मुखी फर्स्ट से होगी। दूसरा हुआ हमारे यहाँ पे चिंतन स्वभाव वाला, चिंतन स्वभाव वाला व्यक्ति कैसा होगा, वो अंतर्मुखी होगा। कैसा होगा, अंतर्मुखी होगा, तो बी की सेकंड से कनेक्ट होगा। सी की बात करें, जिस व्यक्ति के गुण न तो अधिक तीव्र हो और ना ही एकांगी हो, तो वह कैसा व्यक्ति होगा, अव्ययमुखी होगा। कैसा होगा, अव्ययमुखी होगा। तो सी हमारा किससे कनेक्ट हो रहा है, थर्ड से। और आवश्यकता अनुसार अपने विचारों में परिवर्तन कर लेने वाला कैसा होगा, बहिर्मुखी होगा, क्योंकि जैसी समस्या या उसकी कंडीशन है तो उसे अपने आप को चेंज कर लेना, तो वो क्या होगा, बहिर्मुखी। तो हमारा फोर्थ होगा डी से, तो फोर्थ किससे होगा, डी से कनेक्ट होगा। अब ऑप्शन देखेंगे, जैसे ऑप्शन दिया गया है ए बी सी डी, उसके नीचे नंबर दे दिए गए कौन सा कनेक्ट किससे है। तो ए में हम देखते हैं तो ए हमारा कनेक्ट कर रहा है ए। अगर हम बी की बात करते हैं तो बी हमारा सेकंड में था, तो ये हमारा थर्ड है, इसी का अकॉर्डिंग हम देखेंगे ये भी हमारा कनेक्ट नहीं हो रहा है। और सी देखते हैं तो ए हमारा फर्स्ट में कनेक्ट हो रहा है, ए ये वाला ए और इससे कनेक्ट हो रहा है फर्स्ट से, ये वाला बी सेकंड से कनेक्ट हो रहा है, ये वाला सी थर्ड से कनेक्ट हो रहा है और ये वाला डी फोर्थ से कनेक्ट हो रहा है। तो आंसर करेक्ट होगा इसका अकॉर्डिंग हमारा सी। अगला क्वेश्चन देखेंगे, बाल्यावस्था में बालक का व्यक्तित्व होता है बहिर्मुखी ए के अकॉर्डिंग, बी है अंतर्मुखी, सी है उभयमुखी, डी है शर्मीला। तो क्वेश्चन काफी अच्छा पूछा गया। क्वेश्चन पूछा गया कि बाल्यावस्था में बालक का व्यक्तित्व कैसा होता है, यह क्वेश्चन में पूछा जा रहा है। तो जैसे कि बात बाल्यावस्था में बालक का व्यक्तित्व होता है जो कि बहिर्मुखी होता है, तो आंसर करेक्ट हो जाएगा इसका हमारा ए। अगला क्वेश्चन देखेंगे, वीडियो को लाइक करते हैं, साथ ही साथ में चैनल को सब्सक्राइब करें, बेल आइकन प्रेस कर लें जिससे कि नोटिफिकेशन के माध्यम से आपको वीडियो मिलती रहेंगी। क्वेश्चन देखते हैं, बुद्धि लब्धि का सूत्र है। बुद्धि लब्धि का सूत्र पूछा गया क्वेश्चन में, A I Q is equal to C A upon M A, B A I Q is equal to C A upon M A into hundred, C A I Q is equal to M A upon C A into hundred, D A I Q is equal to M A upon hundred is equal to C A. तो बुद्धिलब्धि का सूत्र पूछा गया है, काफी अच्छा क्वेश्चन पूछा गया है और काफी सरल भी है ये क्वेश्चन। तो बुद्धिलब्धि का जो सूत्र होता है वो हो जाएगा हमारे यहाँ पे I Q M A C A into hundred. तो आंसर करेक्ट होगा यहाँ पे हमारा सी। अगला क्वेश्चन देखेंगे, थॉर्नडाइक के अनुसार बुद्धि का प्रकार नहीं है। ए है अमूर्त बुद्धि, बी है संवेगात्मक बुद्धि, सी है सामाजिक बुद्धि, डी है गत्यात्मक बुद्धि। तो क्वेश्चन काफी अच्छा पूछा गया, नहीं में क्वेश्चन पूछा गया और इस प्रकार के क्वेश्चन CTET में भी आते हैं। तो पहले क्वेश्चन को बी केयरफुली पढ़ेंगे और उसके अकॉर्डिंग हम आंसर देंगे। तो क्वेश्चन पूछा जा रहा है कि थॉर्नडाइक के अनुसार बुद्धि का सिद्धांत या प्रकार नहीं है, यह क्वेश्चन में नहीं पूछा गया है। तो जैसे कि हम बात करते हैं यहाँ पे संवेगात्मक बुद्धि का प्रकार थॉर्नडाइक जी ने नहीं दिया है, तो आंसर करेक्ट होगा इसका हमारे यहाँ पे बी। अगला क्वेश्चन देखते हैं, अधिगम का अर्थ है ए है प्रतिक्रिया, बी है उत्पाद, सी है ए व बी दोनों, डी है उपरोक्त में से कोई नहीं। तो क्वेश्चन पूछा गया है कि अधिगम का अर्थ पूछा गया है, तो अधिगम का अर्थ की बात करते हैं तो प्रक्रिया है, उत्पाद है, तो इसका अकॉर्डिंग हमारा आंसर करेक्ट हो जाएगा ए व बी दोनों, तो आंसर हो जाएगा यहाँ पे हमारा सी। अगला क्वेश्चन कहेंगे, चतुर्थ कक्षा के विद्यार्थी को अनिवार्य तथ्य या कथ्य से प्रयोग करना या करनी चाहिए। ए है संकेत भाषा, बी है अमूर्त चिंतन, सी है ए व बी दोनों, डी है उपरोक्त में से कोई नहीं। तो क्वेश्चन काफी अच्छा पूछा गया है। क्वेश्चन पूछा जा रहा है कि चतुर्थ कक्षा के विद्यार्थियों को अनिवार्य कक्ष से या कक्षा से प्रयोग करनी चाहिए, यह क्वेश्चन में पूछा जा रहा है। तो जैसे कि बात करते हैं कि संकेतिक भाषा से और अमूर्त चिंतन से करनी चाहिए, तो आंसर करेक्ट होना चाहिए ए व बी दोनों, तो आंसर हो जाएगा यहाँ पे हमारा सी। अगला क्वेश्चन देखेंगे, आधुनिक शिक्षा व्यवस्था ए छात्रों को व्यवसायिक बनाती है, बी छात्र का समाजीकरण करती है, सी छात्र को व्यवहारिक ज्ञान नहीं देती है, डी छात्र को आध्यात्मिक बनाती है। तो क्वेश्चन काफी अच्छा पूछा गया है। क्वेश्चन पूछा जा रहा है कि आधुनिक शिक्षा या आधुनिक शिक्षा व्यवस्था क्या है, यह क्वेश्चन में पूछा जा रहा है। तो जब बात करते हैं आधुनिक शिक्षा व्यवस्था की, तो छात्रों को व्यवहारिक ज्ञान नहीं देती है, यह आधुनिक शिक्षा का है। तो आंसर करेक्ट हो जाएगा इसका अकॉर्डिंग हमारे यहाँ पे सी। अगला क्वेश्चन देखेंगे। वीडियो को लाइक करते हैं, साथ ही साथ में शेयर करते हैं दोस्तों के साथ में, चैनल को सब्सक्राइब करें, बेल आइकन को प्रेस कर लें, जिससे कि नोटिफिकेशन के माध्यम से आपको वीडियो मिलती रहेंगी। तो क्वेश्चन देखेंगे, यदि कोई छात्र हाथ से अधिक कार्य करता है तो उसकी ए है शारीरिक शक्ति बढ़ती है, बी है परिश्रम करने की या परिश्रम करने की आदत पैदा होती है, सी है झिझक दूर होती है, डी है आत्मनिर्भरता पैदा होती है। क्वेश्चन पूछा जा रहा है कि यदि कोई छात्र है, कोई छात्र है जो कि हाथ से अधिक कार्य करता है तो वह उसकी किस प्रकार की स्थिति होगी, यह क्वेश्चन में पूछा जा रहा है। तो जैसे कि हम बात करते हैं, अगर कोई छात्र हाथ से ज्यादा से ज्यादा कार्य कर रहा है तो उसकी आत्मनिर्भरता पैदा होगी, क्योंकि उसको, उस छात्र को अपने आप पे कॉन्फिडेंस बढ़ेगा, क्योंकि वो उस कार्य को कर सकता है या कर लेता है। तो इसका अकॉर्डिंग हमारा आंसर करेक्ट हो जाएगा डी। अगला क्वेश्चन देखेंगे, कोहलबर्ग के अनुसार सही और गलत प्रश्न के बारे में निर्णय लेने में शामिल चिंतन प्रक्रिया को कहा जाता है। ए है नैतिक दुविधा, बी है सहयोग की नैतिकता, सी है नैतिक तर्कणा, डी है नैतिक यथार्थवाद। तो क्वेश्चन में पूछा गया कि कोहलबर्ग के अनुसार सही और गलत प्रश्न के बारे में निर्णय लेने में शामिल करने चिंतन प्रक्रिया को क्या कहा जाता है, यह क्वेश्चन में पूछा जा रहा है। तो जैसे बात करते हैं कोहलबर्ग जी ने नैतिक तर्कणा के बारे में बात कही है, तो आंसर करेक्ट होगा यहाँ पे सी। अगला क्वेश्चन देखेंगे, बच्चों में अच्छे चरित्र के निर्माण के लिए ए पाठ्य पुस्तकों में चरित्र निर्माण संबंधी पाठ होने चाहिए, बी है चरित्र निर्माण के लिए व्याख्यान दिए जाने चाहिए, सी है कक्षा कक्ष गतिविधि इस प्रकार से हो कि बच्चों को चरित्र निर्माण में सहायता मिल सके, डी है महापुरुषों की जीवनी बच्चों को पढ़ानी जानी चाहिए। तो क्वेश्चन काफी अच्छा पूछा गया है। क्वेश्चन एक बार और देखेंगे। क्वेश्चन पूछा जा रहा है कि बच्चों में चर, अच्छे चरित्र निर्माण के लिए किस प्रकार की गतिविधि करनी चाहिए। तो जैसे कि हम बात करते हैं यहाँ पे कि कक्षा कक्ष गतिविधि इस प्रकार से हो कि बच्चों को चरित्र निर्माण में सहायता मिल सके, तो इसका अकॉर्डिंग हमारा आंसर करेक्ट हो जाएगा सी। अगला क्वेश्चन देखेंगे, रचनावाद में ए बच्चे सीखने की प्रक्रिया में निष्क्रिय रूप से प्रतिभाग करते हैं, बी शिक्षा शिक्षक केंद्रित होती है, सी शिक्षा बाल केंद्रित होती है, डी शिक्षा व्यवहारवादी होती है। क्वेश्चन काफी अच्छा पूछा गया। क्वेश्चन पूछा जा रहा है कि रचनावाद में, तो यहाँ पे बात करते हैं रचनावाद की, यहाँ पर शिक्षा बाल केंद्रित होती है रचनावाद में, तो आंसर करेक्ट होगा यहाँ पे हमारा सी। अगला क्वेश्चन देखेंगे। वीडियो को लाइक करते हैं, साथ ही साथ में चैनल को सब्सक्राइब करें, बेल आइकन प्रेस कर लें, जिससे कि नोटिफिकेशन माध्यम से आपको वीडियो मिलती रहेंगी। क्वेश्चन देखेंगे, आपको लगता है कि आपकी कक्षा में कुछ बच्चे बहुत तेज गति से सीख रहे हैं और कुछ धीमी गति से, इस परिस्थिति में आप क्या करेंगे? ए तेज गति से सीखने वाले बच्चों को आगे बढ़ाने देंगे या बढ़ने देंगे, बी धीमी गति से सीखने वाले बच्चों पर कोई ध्यान नहीं देंगे, सी इस बात पर कोई ध्यान नहीं देंगे, डी तेज गति से सीखने वाले बच्चों की सहभागिता धीमी गति से सीखने वाले बच्चों की या को सिखाने हेतु लेंगे। यह क्वेश्चन में ऑप्शन के दिया गया अकॉर्डिंग इसके, तो जैसे कि यहाँ पे क्वेश्चन काफी अच्छा पूछा गया है। क्वेश्चन की बात करते हैं, यहाँ पे क्वेश्चन पूछा जा रहा है कि अगर आप शिक्षक हैं या आपको लगता है टीचर के अकॉर्डिंग कि आपकी कक्षा में कुछ बच्चे हैं जो कि काफी तेज गति से सीख रहे हैं और कुछ बच्चे ऐसे हैं जो धीमी गति से सीख रहे हैं, तो आप ऐसी स्थिति में क्या करेंगे टीचर के अनुसार। तो जैसे बात करते हैं यहाँ पे तेज गति से सीखने वाले या सीखने वाले बच्चों की सहभागिता धीमी गति से सीखने वाले बच्चे या बच्चों को हेतु सिखाने में सहायता लेंगे या हेतु लेंगे, सहायता करेंगे। तो आंसर करेक्ट हो जाएगा इसके अकॉर्डिंग यहाँ पे डी। अगला क्वेश्चन देखेंगे, सतत एवं व्याकरण व्यापक मूल्यांकन से तात्पर्य है। ए नियमित रूप से मानसिक परीक्षा लेना, बी सीखने की प्रक्रिया के दौरान शैक्षिक एवं सह शैक्षिक क्षेत्रों को सीमित रूप से अलंकित करना, सी नियमित रूप से कक्षा में गतिविधियां आयोजित करना, डी अंक या ग्रेड प्रदान करना। तो क्वेश्चन पूछा जा रहा है कि सतत एवं व्यापक मूल्यांकन से क्या तात्पर्य है, इस प्रकार से क्वेश्चन को समझ सकते हैं। तो जैसे बात करते हैं कि सीखने की प्रक्रिया के दौरान शिक्षक एवं सह शिक्षक क्षेत्रों को नियमित रूप से अलंकित करना सतत एवं व्याकरण मूल्य का तात्पर्य है। तो आंसर करेक्ट हो जाएगा इसका अकॉर्डिंग हमारे यहाँ पे बी। अगला क्वेश्चन देखेंगे, किसने बहुबुद्धि सिद्धांत प्रतिपादित किया था? ए अल्फ्रेड विने ने, बी हावर्ड गार्डनर ने, सी ए फ्रांसिस गल्टन ने, डी ए बी एस। तो क्वेश्चन काफी अच्छा पूछा गया। क्वेश्चन पूछा जा रहा है कि किसने बहुबुद्धि सिद्धांत प्रतिपादित किया था, यह क्वेश्चन में पूछा जा रहा है। तो जैसे कि बात करती है बहुबुद्धि सिद्धांत का जो प्रतिपादक है उन्होंने हावर्ड गार्डनर ने किया था। तो आंसर करेक्ट हो जाएगा यहाँ पे हमारा बी। अगला क्वेश्चन देखेंगे, वीडियो को लाइक करें, साथ साथ में शेयर करें दोस्तों के साथ में।
पद संवेगात्मक क्रांति किस अवधि से अधिक जुड़ा हुआ है? ए है शैशवावस्था से, बी है बाल्यावस्था से, सी है किशोरावस्था से, डी है प्रौढ़ावस्था से। तो क्वेश्चन काफी अच्छा पूछा गया। क्वेश्चन पूछा जा रहा है कि पद संवेगात्मक क्रांति किस अवस्था से या किस अवस्था से अधिक जुड़ा हुआ है, यह क्वेश्चन में पूछा जा रहा है। तो जिसके बात करते हैं यहाँ पे कि पद संवेगात्मक क्रांतिक अवस्था जो कि है हमारी किशोर अवस्था से है, तो आंसर करेक्ट हो जाएगा यहाँ पे हमारा सी। अगला क्वेश्चन देखेंगे, कक्षा कक्ष अध्यापन के प्रारंभ में छात्रों की मन स्थिति का निर्माण या निर्माण किया जाना आवश्यक है, क्योंकि ए इससे छात्र शिक्षक को परेशान नहीं करेंगे, बी छात्र गृह कार्य पूरा कर लेंगे, सी यह कक्षा में विद्यार्थी सहभागिता को सहज संध्या बनाती है, डी उपयुक्त सभी। तो क्वेश्चन काफी अच्छा पूछा गया। क्वेश्चन की बात करते हैं एक बार और। कक्षा कक्ष अध्यापन के प्रारंभ में छात्रों की मन स्थिति का निर्माण किया जाना आवश्यक है, क्यों आवश्यक है, यह क्वेश्चन में पूछा गया है। तो इसके बात करते हैं, यह क्योंकि यह कक्षा में शिक्षार्थी सहभागिता को संध्या बनाती है, तो आंसर करेक्ट हो जाएगा इसका अकॉर्डिंग हमारा सी। अगला क्वेश्चन देखेंगे, यदि कोई छात्र कक्षा में शिक्षक के प्रश्नों का उत्तर नहीं देता है तो शिक्षक को ए है उसे कक्षा से बाहर निकाल देना चाहिए, बी है उसे डांट कर डेस्क पर खड़ा कर देना चाहिए, सी है उसे या उससे सहपाठी छात्र से पूछकर बताने के लिए कहना चाहिए, डी है उसे फिर कोशिश करो जैसे शब्दों से उत्तर देने प्रोत्साहित करना चाहिए। तो क्वेश्चन काफी अच्छा पूछा गया। क्वेश्चन एक बार और देखेंगे। क्वेश्चन बोला जा रहा है कि यदि कोई छात्र है आपकी कक्षा में या जो कि शिक्षक के प्रश्न पूछने पर वो उत्तर नहीं दे रहा है, तो इस प्रकार से आप शिक्षक होने के नाते आप क्या करेंगे, यह क्वेश्चन में पूछा जा रहा है। तो उसके बाद कर एक शिक्षक होने के नाते उसे कहेंगे कि उसे फिर कोशिश करो जैसे शब्दों का प्रयोग करेंगे या उत्तर देने हेतु से प्रोत्साहित करने की कोशिश करेंगे। तो इसका अकॉर्डिंग हमारा आंसर करेक्ट होना चाहिए डी, उसे फिर कोशिश करो जैसे शब्दों से उत्तर देने हेतु प्रोत्साहित करना चाहिए। तो डी आंसर हो जाएगा। अगला क्वेश्चन देखेंगे। वीडियो को लाइक करते हैं, साथ ही साथ में चैनल को सब्सक्राइब करें, बेल आइकन को प्रेस कर लें, माध्यम से आपको वीडियो मिलती रहेंगी। क्वेश्चन देखेंगे, परीक्षा प्रतिमान का प्रवर्तन किया गया ए है रिचर्ड मॉरिसन द्वारा, बी है रिचर्ड वर्टन द्वारा, सी है बी एफ स्किनर द्वारा, सी है रिचर्ड सकमैन द्वारा। तो क्वेश्चन काफी अच्छा पूछा गया है। क्वेश्चन पूछा गया कि परीक्षा प्रतिमान प्रवर्तक किसके द्वारा किया गया है, यह क्वेश्चन में पूछा रहा है। जैसे कि बात करते हैं, यह परीक्षा प्रतिमान जो प्रवर्तक किया गया है वो रिचर्ड सेकमैन के द्वारा किया गया है। तो आंसर करेक्ट हो जाएगा हमें हमारे यहाँ पे डी। अगला क्वेश्चन देखेंगे, श्यामपट्ट उपयोगी साधन है। ए है शिक्षण का, बी है क्रियात्मक कार्य का, सी है विज्ञान कक्षा का, डी है कविता लिखने का। तो क्वेश्चन पूछा गया कि श्यामपट्ट है जो कि आपका ब्लैक बोर्ड या व्हाइट बोर्ड होता है वो उपयोगी किस प्रकार का साधन है, यह क्वेश्चन में पूछा जा रहा है। तो जैसे बात करती है यह सबसे अच्छा उपयोगी साधन होगा शिक्षण का, तो आंसर करेक्ट हो जाएगा यहाँ पे हमारा ए। अगला क्वेश्चन देखेंगे, प्रयोजना विधि किस सिद्धांत पर आधारित है? ए है अनुभव संबंधी आधार या सिद्धांत, बी है स्वतंत्रता संबंधी सिद्धांत, सी है वास्तविकता संबंधी सिद्धांत, डी है उपरोक्त सभी। तो क्वेश्चन पूछा गया है कि प्रयोजना विधि किस सिद्धांत पर आधारित है, यह क्वेश्चन में पूछा जा रहा है। तो जैसे यहाँ पे बात करती हैं प्रयोजना विधि है जो कि अनुभव संबंधी सिद्धांत, स्वतंत्रता संबंधी सिद्धांत, वास्तविकता संबंधी सिद्धांत पर आधारित है। तो इसका अकॉर्डिंग हमारा आंसर करेक्ट हो जाएगा उपरोक्त सभी। तो आंसर हमारे हो जाएगा यहाँ पर डी। तो दोस्तों सेशन हमारा यहीं पर समाप्त होता है। वीडियो को जैसा शेयर करें, चैनल को सब्सक्राइब करें, बेल आइकन को प्रेस कर लें, जैसे लाइक करें दोस्तों के साथ में। तो मिलते हैं नेक्स्ट सेशन में, नेक्स्ट वीडियो में। जय हिंद दोस्तों, वंदे मातरम।